नमस्कार, मैं हूं Atul Singhal. स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम AGRADOOT में। AGRADOOT, जी हां दोस्तों, ये एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें हम समाज की ऐसी हस्तियों को बुलाते हैं जिन्होंने अपनी मेहनत, लगन और ईमानदारी के दम पर न केवल समाज में एक खुद मुकाम हासिल किया हो, बल्कि वो समाज के लिए प्रेरणा का काम भी कर रहे हों। समाज के दूसरे लोग इन अग्रदूतों से प्रेरणा ले सकें, इसलिए हम अपने कार्यक्रम AGRADOOT में ऐसे लोगों को अतिथि के तौर पर बुलाते हैं। हमारे आज के AGRADOOT हैं Shree Jai Prakash Agarwal जी। Shree Jai Prakash Agarwal कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं। दिल्ली से पांच बार वो सांसद रह चुके हैं। हालांकि किसी परिचय के मोहताज नहीं है, लेकिन हम दिखाते हैं उनका एक छोटा सा सफरनामा।
आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं और पंद्रहवीं Lok Sabha के सदस्य रहे Jai Prakash Agarwal दिल्ली राजनीति के स्तंभ हैं। स्वतंत्रता सेनानी परिवार से ताल्लुक रखने वाले Jai Prakash Agarwal का बचपन Chadni Chwok में बीता और आगे चलकर उन्होंने राजनीति में इसी को अपनी कर्मभूमि बनाया। उन्नीस सौ तिहत्तर में दिल्ली के हंसराज कॉलेज के सबसे युवा प्रेसिडेंट रहे J P Agarwal उन्नीस सौ चौरासी में दिल्ली के डिप्टी मेयर चुने गए। दिल्ली के Chadni Chwok से वो तीन बार Lok Sabha के लिए चुने गए, लेकिन बाद में कुछ मतभेदों के कारण उन्होंने North East Delhi से Lok Sabha का चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। दो हज़ार सात से दो हज़ार दस में वो दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भी रहे। आज वो दिल्ली कांग्रेस के सबसे बड़े नेता हैं और जनता उन्हें दिल्ली के भावी मुख्यमंत्री के रूप में देख रही है। देश के सबसे बड़े राजनीतिक घराने गांधी परिवार के सबसे विश्वस्त करीबी J P Agarwal Agarwal समाज के आदर्श हैं। उन्होंने राजनीति को सिर्फ समाज सेवा का जरिया बनाया। यही कारण है कि आज न सिर्फ दिल्ली बल्कि देश के कई बड़े सामाजिक संस्थानों से उनका सीधा नाता है। वो अपने राजनीतिक जीवन में चाहे कितने भी व्यस्त हों, लेकिन सामाजिक संस्थाओं के लिए वो समय जरूर निकालते हैं। अपने पारिवारिक पृष्ठभूमि और बचपन से ही स्वतंत्रता सेनानियों के संपर्क में रहने के कारण वो नेशनलिज्म को अपना आदर्श मानते हैं और आजादी के महत्व को अच्छी तरह से समझते हैं।
यही कारण है कि समाज के दबे कुचले लोगों के हक की लड़ाई हो या समाज के हर वर्ग की कोई समस्या हो, हर काम में वो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। उनके इन्हीं कामों की वजह से लोग उनका सम्मान भी करते हैं और उन्हें प्यार भी करते हैं। वो हमेशा समानता, मानव गरिमा के प्रबल समर्थक रहे हैं। इसके साथ ही वो कई सामाजिक, सांस्कृतिक संगठनों और ट्रेड यूनियनों के अध्यक्ष और संरक्षक भी हैं। अग्रवाल जी को प्रकृति से बहुत प्यार है और इसके संरक्षण के लिए वो हमेशा प्रयास करते रहते हैं।
अग्रवाल साहब, कार्यक्रम AGRADOOT में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अग्रवाल साहब, आपका एक लंबा राजनीतिक सफर रहा है और साथ में सामाजिक सफर भी। ऐसी क्या आपके पीछे प्रेरणा रही, प्रेरणा का स्रोत क्या रहा जो आप इस मुकाम तक पहुंचे हैं?
मुझे लगता है जो हमारा बचपन था वो बचपन एक राजनीतिक परिवार में जन्म लेने से जो देखने और सीखने को मिला उसी को मैंने अनुसरण किया और यही कारण है मैं यहाँ तक पहुँचा। आ, हमारे पिताजी स्वतंत्रता सेनानी रहे, उसके बाद उनका एक लंबा सफ़र बीस साल तक वो अलग-अलग चुनाव जीतते रहे। तो लोग आते थे, उनकी किस तरह से खिदमत की जाती थी, उनका कैसे काम किया जाता था, गरीब आदमी को कैसे पूछा जाता था, गरीब आदमी को रोटी और रोज़गार मिले उसके लिए कैसे काम किया जाता था और हमारा ध्येय क्या होना चाहिए पब्लिक लाइफ का, वो सारी बातें उस समय मुझे सीखने को मिली। अब वही मैंने अपने जीवन में उतारी।
अग्रवाल साहब, पिताजी से आपको प्रेरणा मिली। जिस वक्त की आप बात कर रहे हैं उस वक्त राजनीति को समाज सेवा का माध्यम माना जाता था। अब लोग समाज सेवा को राजनीति में आने का माध्यम मानने लगे हैं और राजनीति को व्यवसाय मानने लगे हैं, पैसा कमाने का साधन मानने लगे हैं।
हर एक की अपनी धारणा होती है। मेरा मानना यह है, और जो मैंने अपने ऊपर पूरा जीवन मैंने जिस तरह बिताया है उसमें मुझे कभी भी अपने उन जो मेरे उद्देश्य थे उनसे भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैंने उन्हें कभी बदलने की भी कोशिश नहीं की। मैंने ये दिखाया कि बिगर किसी खर्चे के, बिगर किसी पैसे के, सिर्फ लोगों की सेवा का ध्येय बनाकर भी हम राजनीति में जिंदा रह सकते हैं और काम कर सकते हैं, और लंबी दूरी की सोच रखने से आप उस काम में उसको पूरा भी कर सकते हो। और मैंने करके भी दिखाया। मेरा बहुत लंबा सफ़र है, तो वही कारण है कि मैं इतने लंबे समय तक रहा।
बिल्कुल नहीं, निश्चित तौर पर आप प्रेरणा के स्रोत हैं, इसीलिए हमने आपको इस कार्यक्रम में बिठाया। लेकिन मैं एक जनरलाइज बात कर रहा हूं कि जिस तरीके से आज एक सोच लोगों की और विचारधारा में जो बदलाव आया पिछले तीस चालीस साल में, राजनीतिक जिस तरीके से बदली है, उसको लेकर आपको क्या कहना है?
कुछ लोग होते हैं, हो सकते हैं, हर समाज एक सा नहीं हुआ करता।
इसी तरह हर राजनीतिक पार्टी में काम करने वाले लोग भी एक तरह के नहीं होते। कुछ लोग चालाकी को सियासत समझते हैं। मैं समझता हूँ कि हम ईमानदारी को सियासत कह सकते हैं, मेहनत को सियासत कह सकते हैं, सेवा की भावना को सियासत कह सकते हैं।
Shree Jai Prakash Agarwal दिल्ली के एक जाने माने परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं, पुरानी दिल्ली के। आइए देखते हैं क्या है पुरानी दिल्ली का इतिहास और क्या है लाला रामचरण अग्रवाल जी का इतिहास।
जाने माने स्वतंत्रता संग्राम सेनानी स्वर्गीय श्री रामचरण अग्रवाल को लोग little big man of Congress कहते थे। गांधी के आदर्शों पर चलने वाले रामचरण जी ने अपनी पूरी जिंदगी गांधी और खादी के बारे में लोगों को बताने में लगा दी। दो दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली में रामचरण जी का जन्म हुआ था। उनके पिता स्वर्गीय श्री रामचंद्रमल जाने माने बिजनेसमैन थे। अपनी पारिवारिक पृष्ठभूमि का पूरा असर और प्रभाव रामचरण जी के ऊपर पूरी जिंदगी रहा। इसी के चलते रामचरण जी ने लोगों के बीच अपनी पहचान ईमानदार, बहादुर नेता और एक साफ सुथरे सफल बिजनेसमैन के तौर पर बनाई। उन्होंने अपना जीवन निर्धन और पिछड़े लोगों के उद्धार में लगा दिया। रामचरण जी महात्मा गांधी के विचारों और कामों से खासे प्रभावित थे। इसी के चलते उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी के साथ बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। उन्नीस साल की उम्र में वो डीपीसीसी के कोषाध्यक्ष चुने गए। स्वतंत्रता आंदोलनों के दौरान वो उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ बयालीस और उन्नीस सौ पैंतालीस में जेल भी गए। रामचरण जी उन ग्यारह लोगों में शामिल थे जिन्हें महात्मा गांधी ने अरुणा आसिफ अली के साथ व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए चुना था। दिल्ली में यमुना की सफाई, झुग्गी झोंपड़ियों का विकास और पटरी वालों का पुनर्वास उनके मुख्य उद्देश्य थे। रामचरण जी ने ही दिल्ली में पहली बार रैन बसेरा की शुरुआत की थी।
जैसे आपने अपने जीवन का प्रारंभ किया और आप राजनीतिक क्षेत्र में उतरे, तो समाज सेवा से किस तरीके से आपने इसको जोड़ने की कोशिश की?
दोनों चीज़ एक है, आप दोनों को अलग नहीं कर सकते। अगर आप किसी राजनीतिक पार्टी में काम करते हैं तो आप ये नहीं कह सकते मेरा सामाजिक जीवन अलग है और राजनीतिक जीवन अलग है। ख़ासतौर से दिल्ली का सामाजिक जीवन और राजनीतिक जीवन एक है। अगर आप सामाजिक तौर पर आप में बुराइयां हैं तो आप राजनीति में कभी पूरे नहीं उतर सकते, और अगर मैं राजनीति में कुछ गलत काम किए हैं आपको गंदी छवि आपकी है तो आप सामाजिक तौर पर भी लोग आपकी प्रतिष्ठा नहीं करेंगे, कभी भी, कभी आपकी इज्जत नहीं करेंगे। मुझे लगता है दोनों चीज़ एक है और लोगों को बहुत ध्यान से काम करना चाहिए ताकि उनकी इज्जत बनी रहे। जो भी आप नाम छोड़ेंगे वो बहुत लंबे समय तक लोग याद करते हैं।
लेकिन काफ़ी समझौते कई बार करने पड़ते हैं राजनीति के अंदर। आपके सामने कोई ऐसा मौका आया कभी?
ज़रूरी नहीं सब बात यह है, चुनौती आती है, चुनौती का सामना आप झुककर भी कर सकते हैं, चुनौती का सामना आप सीना तान के भी कर सकते हैं। मुझे लगता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले स्वतंत्रता सेनानियों ने सीनों पर गोली खा के देश को आज़ाद कराया, तो झुकने का तो कोई प्रश्न ही पैदा नहीं होता। जो भी चुनौतियां हैं उसका मुकाबला करना चाहिए, अपने जो उद्देश्य हैं उनको कभी नहीं छोड़े आदमी।
यही छवि आपकी रही भी है समाज के अंदर, लेकिन आपने चुनौतियों की बात की। इस राजनीतिक सफर में किस तरह की, की चुनौतियां आपको सामने आई, निश्चित तौर पर आपको फेस करना पड़ा होगा?
दो तरह के होता है, एक तो जिस राजनीतिक पार्टी के में आप काम करते हैं उसके मुकाबले जो पार्टियां होती हैं उनसे मुकाबला करना पड़ता है। दूसरा, अपने ही पार्टी के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपके विचारधारा से मेल नहीं खाते, या जो एक बुनियादी तौर पर लोग जिसे अच्छा समझते हैं कि जो आगे चल रहा है उसकी टांग घसीटो तब हमारी जगह बनेगी, जिससे मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। मुझे लगता है अपने काम से अपनी जगह बनती है और वो मैंने करके भी दिखाया। तो ये चुनौतियाँ तो आती रहती हैं, ये तो जीवन का हिस्सा है। किसी का जीवन भी एक सा नहीं होता, उसमें उतार चढ़ाव ज़रूर आते हैं।
जो एक सबसे बड़ी बात ये होती है अग्रवाल साहब, हम अपने इस कार्यक्रम में पूछते भी हैं, जो लोग सामाजिक क्षेत्र में हैं या राजनीतिक क्षेत्र में हैं उनको एक तालमेल परिवार के साथ बैठाना बड़ा मुश्किल पड़ता है। कैसे आपने तालमेल बैठाया बच्चों के साथ, परिवार के साथ, मैडम के साथ?
सर, बात ये अकेला, ये बात सही है आपकी, अकेला व्यक्ति काम नहीं कर सकता। देखिए, अगर आपका परिवार आपका साथ नहीं देगा तो आप कभी भी पास नहीं हो सकते, कभी भी आपके घर का माहौल अच्छा नहीं होगा। हम जब छोटे थे तो अपनी माताजी को देखते थे, सौ सौ प्याले चाय बन रही है, पचास प्याले, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, एक सेवा की भावना थी, आदर देने की भावना थी। वही मेरे साथ भी है। अगर पूरा परिवार नहीं जुड़ता है या पूरा परिवार इसमें हिस्सेदार नहीं बनता है, चुनाव आते हैं, सब बच्चे बहुएं सब काम करते हैं, जब कोई काम आता है, लोग आते हैं घर में, तो उनकी लिए चाय बनाना है, उनको इज्जत देने के लिए अलग अलग तरीका है, उसमें सब लोग काम करते हैं, तभी आप पूरे हो पाएंगे।
एक लंगर की तरह लगातार प्रोग्राम कुछ ना कुछ कार्य,
परिवार को परिवार को साथ रखना आपकी जिम्मेदारी।
और ऐसे में कई बार धन की भी बड़ी आवश्यकता होती है, क्योंकि आप कहीं ना कहीं अपने बिजनेस से भी कंप्रोमाइज़ कर रहे होते हैं, इतने लोगों को अटेंड भी करना है, पैसे का भी उसमें चाहिए, धन की भी व्यवस्था करनी होती है।
सर, मैं बहुत बार इस बात को कहता हूँ कि राजनीति में धन का प्रयोग कोई फ़ायदा नहीं देता। जो लोग धन खर्च करते हैं उनको लगता है हमने पैसा खर्च कर दिया या करते हो, मुझे नहीं लगा कभी आज तक कि पैसे से कोई चीज़ पाई जा सकती है।
मैं राज्यसभा का सदस्य बना, लोग पता नहीं क्या क्या बातें कहते हैं, लेकिन माफ़ करना, जिस पार्टी से मैं संबंध रखता हूँ कांग्रेस से, उसने मुझे राज्यसभा दी। मेरा तो कोई खर्चा नहीं हुआ, मेरे से तो कोई मांग नहीं थी। आप अगर किसी भी पार्टी के साथ वजनदार तरीके से, मजबूती के साथ, दृढ़ और निष्ठा के साथ उस पार्टी में रहते हैं तो पार्टी हमेशा आपका ध्यान रखती है। पैसे की कोई गुंजाइश नहीं है।
Jai Prakash Agarwal को जो प्रेरणा मिली अपने पिताश्री से मिली, राजनीतिक सफ़र वहीं से आपने शुरुआत किया, लेकिन एक सोच होती है, एक आइडियोलॉजी होती है, आदमी ये सोचता है कि जो कोटेशन होती है उसको प्रेरणा जो मिलती है, क्या आप मानते हैं उसको? कोई ऐसी कोटेशन ऐसी हो जो आपको दिमाग में हर वक्त रहती हो कि आप इसको अमल में करना चाहते हैं, इससे आपको प्रेरणा मिलती है?
दो तीन चीज़ें हैं जो मैंने देखी। मैंने अपने पिताजी से सीखा कि गरीब आदमी को बड़ी इज्जत दो। मुझे ध्यान है, हम छोटे थे तो हम देखते थे किस तरह वो कोई भी पटरी वाला आता था काम कराने, स्लम कटरे वाला, तो उसकी बड़ी खातिर करते थे। तो हमें कई बार, हम छोटे थे, बड़ा अजीब सा लगता था कि ये इतना गरीब सा आदमी, इसको खाना भी खिला रहे हैं, नहीं नहीं इसको बाज़ार से वो ला के खिलाओ, इसको ये दो, और उसको धन राशि भी कुछ कई बार मदद करते थे। लेकिन बाद में बड़े होके हमने देखा कि वही आदमी तो हमारी जान है, वही है जो आ, हमारे लिए खूब इज्जत देता है, हमारे नारे लगाता है, हमारी हमारी पार्टी का झंडा उठाकर चलता है। तो मुझे लगता उसके बाद मैंने इंदिरा जी से सीखा, मैंने राजीव जी से सीखा, इंदिरा जी से सीखा कि इंदिरा जी पार्टी वर्कर की बड़ी कीमत रखती थी। हमेशा कोई पार्टी का वर्कर हो कि पार्टी का वर्कर आ गया, नहीं, छोटे से छोटा आदमी इंदिरा गांधी गांधी का बाजू पकड़ता था, वो खुश होती थी, काम करती थी। राजीव गांधी दूर से कहते थे, तो हर आदमी बड़े उत्साह से उनके पास जाता था। क्या कारण था? वही तो आदमी है जो हमारी ताकत है। तो इन लोगों से बहुत कुछ सीखने को मिला।
आपको लगता है कि जो गरीब आदमी है, दलित लोग हैं, निचला तबका है समाज का, कमजोर आदमी है, वंचित वर्ग का आदमी है, उनको साथ लेके चला जाए और उनको खुशी उनके चेहरे पे आनी चाहिए।
कमजोर आदमी है, हाँ। हाँ,
अग्रवाल साहब, बहुत कुछ आपने पाया है राजनीति के अंदर, एक अच्छा मुकाम हासिल किया है। मन में कई बार आदमी की इच्छा होती है कि काश मैं ये कर पाता, या ये और करूं, या ये कुछ कमी सी रह गई है समाज सेवा के अंदर, ये करना चाहिए।
मुझे नहीं लगता सर, मुझे ये लगता है आ, लोग इस इस सवाल को अक्सर करते हैं। मुझे लगता है जब आपको समय मिला उस समय आप सौ फीसदी काम करें। कोई चीज़ ऐसी नहीं रहनी चाहिए कि बाद में ये सोचें मैं होता तो यूं करता, मैंने को ये करना चाहिए था। अरे जब आप बने हो, मेंबर बने हो, तो जब ही कर लो ना सारी चीज़। बाद में सोचने की गुंजाइश क्यों है? बाद में की सोचने की गुंजाइश जब हो सकती है कि जब आप उस समय बहाना बनाओ।
यार छोड़ो ना, छोड़ो इसे छोड़ो, तब तो आप कह सकते हो बाद में नहीं वो गलत हो गया, यूं करो। मैं ये समझता हूँ जहाँ भी चाहे छोटा पद हो बड़ा पद हो, सौ फीसदी दिमाग से और मेहनत से काम करना चाहिए, कोई गुंजाइश नहीं छोड़नी चाहिए।
अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश, आदमी जिस पोजीशन पे है उस पोजीशन पे अपना हंड्रेड परसेंट देने की उसको कोशिश करनी चाहिए।
सौ फीसद, सौ।
क्या प्रेरणा आप समाज को देना चाहते हैं अगर आपको कहा जाए कि आप लोगों को कुछ?
मैं एक कांग्रेसी हूँ, मैं एक अग्रवाल परिवार से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं एक हिंदू हूँ। मुझे लगता है इन तीनों में बहुत अच्छा तालमेल बैठाकर हम काम कर सकते हैं। कांग्रेसी के तौर पर जनसेवा का काम हो गया, अग्रवाल के बदौलत हम आज जिस समाज में पहली लाइन में चल रहे हैं, तो हमारे किसी गलत काम से समाज की बदनामी ना हो। बड़ी इज्जत देते हैं समाज वाले, तो अगर कोई भी एक व्यक्ति हमारे समाज का अच्छा काम करेगा पूरे समाज को नाम मिलता है, गलत काम करेगा पूरे समाज को बदनामी मिलती है। तो कोई गलत काम करने का हमें हक नहीं है। तीसरा, हम अपने धर्म को मानें, उसके ऊपर चलें, और इन तीनों में कोई आपस में कंपटीशन भी नहीं है। आप तीनों चीज़ों को, मैं रामलीला में हिस्सा लेता हूँ और बड़े ज़ोर से भगवान का नारा भी लगाता हूँ, मैं पूजा पाठ भी करता हूँ, हम धार्मिक लोग हैं, कहीं कोई टकराव नहीं है, ये सिर्फ मानसिकता की बात है।
अग्रवाल साहब, आपसे हम चर्चा जारी रखेंगे कार्यक्रम AGRADOOT में, लेकिन उससे पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम कार्यक्रम AGRADOOT में चर्चा कर रहे हैं Shree Jai Prakash Agarwal से। Jai Prakash Agarwal जी दिल्ली कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, पांच बार सांसद रह चुके हैं, तमाम सामाजिक और राजनीतिक संस्थाओं से जुड़े हुए हैं। अग्रवाल साहब, Chadni Chwok के आप तीन बार सांसद भी रहे हैं और दिल्ली का एक स्वरूप है Chadni Chwok, दिल्ली का दिल अगर कहें Chadni Chwok को माना जाता है, पुरानी दिल्ली को।
उसका जिस तरीके से एक डेवलपमेंट होना चाहिए था, विकास होना चाहिए था, लोगों को आपसे काफ़ी अपेक्षाएं भी थी, वो नहीं हो पाया, क्या कारण है?
ऐसा नहीं है। देखिए, एक शहर बसाना और एक बसा हुआ शहर, Chadni Chwok का नाम चार दीवारी के अंदर के शहर को Chadni Chwok कहा जाता है पूरी तरह। Chadni Chwok एक सड़क का नाम नहीं है। अब उसका कल्चर देख लें आप, वहाँ पे जो इस समय व्यापारिक संस्थाएं हैं, मेरा हमेशा ये सोच रही है कि उन व्यापारिक संस्थाओं को कोई चोट ना पहुंचा सके। हम रहने वालों में और उनमें तालमेल करके काम करें ताकि Chadni Chwok का डेवलपमेंट हो सके। Chadni Chwok के डेवलपमेंट का मतलब सड़क बनाना नहीं है। अब जैसे हमने कई मल्टी स्टोरीड पार्किंग वहाँ बनवाई ताकि वहाँ व्यापारी को आने में सुविधा हो, रहने वाले को सुविधा हो। वहाँ बहुत सारे स्लम कट रहे हैं, उनमें काम करवाया। अब अगर ये कोशिश होती है कि वहाँ के व्यापार को उजाड़ दिया जाए तो मैं उसके साथ कभी नहीं हो सकता। मैं एक व्यापारिक परिवार से ताल्लुक़ भी रखता हूँ। मेरा मानना ये था कि आज दो रेलवे स्टेशन और एक बस अड्डे, उसके बीच का ये जो ढांचा है ये व्यापारिक केंद्र रहेगा, क्योंकि लोग आते हैं बाहर से, सामान खरीदते हैं और वापस चले जाते हैं। सुबह आए शाम को चलेगा, उनको रहने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये होलसेल मंडी है जहाँ खूब सामान मिलता है, पूरे एशिया की सबसे बड़ी।
पूरे पूरे एशिया की सबसे बड़ी अलग अलग मार्केट्स हैं, नया बाजार, सदर बाजार, चांदनी, बीसियों ऐसे हैं जी।
और एक नहीं है, बीसियों आइटम ऐसी हैं कि जो सब होलसेल मार्केट है। तो मैं, मेरा विज़न बिल्कुल दूसरा था। मैं ये चाहता था कि यहाँ का व्यापार खूब बढ़े ताकि उससे लोगों में रोज़गार पैदा होगा और पैसा आएगा और उससे खुशहाली बढ़ेगी।
लोग इसीलिए इसीलिए आपकी तरफ देखते हैं कि आप अग्रवाल समाज से ताल्लुक़ रखते हैं और व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र है, ज़्यादातर अग्रवाल परिवार उस काम में लगे हैं। क्या आप उस विजन लेकर चल रहे हैं अब आगे? आपको मौका मिले तो अब, अब क्या करेंगे आगे?
सर, मेरा जो मुख्य उद्देश्य रहता है कि जो लोग हैं उनको रोज़गार मिले किसी तरह, जो एनवायरनमेंट है वो एनवायरनमेंट अच्छा हो, जो व्यापारिक केंद्र है वो व्यापारिक केंद्र की और प्रतिष्ठा बढ़े और काम हो उनके पास, तभी हम किसी चीज़ को आगे लेकर चल सकते हैं। अगर आपने सिर्फ एक विज़न के साथ काम करा, आप मान लीजिए सड़क बना देते हैं लेकिन पेड़ नहीं लगाते, आप सीवर कर देते हैं लेकिन उसका आउटलेट नहीं निकालते, आप कोई स्लम कटरा बनवाते हैं, आधा काम करते हैं आधा नहीं करते, आप लाइट लगाते हैं लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होता, आप पार्किंग बनाते हैं जो इतनी दूर हो जाती है जिसका वहाँ के लोग फ़ायदा ना उठा सकें, तो आपको इसमें तालमेल बैठाना पड़ेगा और ज़ोर से बोलना पड़ेगा। जैसे मैं जमुना पार गया तो मैंने कहा जमुना पे चार पुल बनाओ ताकि बाहर का व्यापारी अंदर आए, बाहर का लोग अंदर आने में दिक्कत ना हो।
तो एक विज़न आपका होना चाहिए, तभी लोग भी आपको पसंद करेंगे।
आपने पुल की बात की, आप North East Delhi से भी सांसद रहे और Chadni Chwok से भी, उनको जोड़ने वाला बीच में एक पुल है, कई सौ करोड़ रुपए की लागत से आपकी सरकार ने शुरू किया था।
मैं तो सहमत नहीं था उससे।
कहाँ? हाँ, उस वक्त भी सहमत नहीं थे, लेकिन आपकी जिम्मेदारी भी बनती है, वो अभी तक पूरा नहीं हो पाया पुल, सैकड़ों सैकड़ों करोड़ रुपए उस पर खर्च हो गए।
मैं उस मैं मैं तो आज भी सहमत नहीं हूँ उससे।
आप दलितों की और गरीबों की बात करते हैं, गरीबों के पैसे को वहां पर आठ सौ करोड़ हजार करोड़ रुपए लगा दिया गया।
मैं तो आज भी सहमत नहीं हूँ उससे। हालांकि कुछ लोगों को मेरी बात नापसंद हुई। मेरा कहना ये था कि अगर सौ करोड़ रुपए में एक पुल बनता है तो आप चार पुल बना दो, चार सौ करोड़ में बन जाएंगे। आप ये ताजमहल को खड़ा कर रहे हैं वहाँ पे, और उससे कोई दूरी भी कम नहीं हो रही। आप मान लीजिए मुकरबा चौक जाना हो और जमुना पार से जाना हो तो डिस्टेंस तो उतना ही कवर करना पड़ेगा। अगर आप आगे जाके पुल बना देते तो वो डिस्टेंस दस मिनट का रह जाता। तो अभी अपनी अपनी सोच है। मेरी सोच ये है कि हम एक सोशल वेलफेयर स्टेट में रहते हैं जहां पैसे का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। चलिए, आप अग्रवाल समाज के लोगों को और जो वंचित वर्ग के लोग हैं उनको क्या आप आश्वासन देना चाहेंगे हमारे इस माध्यम से?
मुझे एक दुख है, वो ये है कि हमारे परिवार के जो बच्चे हैं वो राजनीति में बहुत कम आते हैं, समाज सेवा में बहुत कम आते हैं, और यही कारण है कि उनको जब वो आते हैं तो वो जगह नहीं मिल पाती जिस जगह के वो लायक होते हैं। ये एक रोज़मर्रा का काम है। अगर आपको समाज सेवा करनी है तो आपको समाज सेवा भी करनी चाहिए, उसके लिए समय निकालना चाहिए। तो आप अपनी जगह किसी राजनीतिक पार्टी में भी बना सकते हैं। लेकिन हम एंड टाइम पे जब चुनाव होता है, जब आते हैं तो फिर दिक्कत होती है। हमें दूसरों से मुकाबला भी करना है जो लोग उस फील्ड में पहले से काम कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि हम जो या हमारे समाज के जो बच्चे हैं उनको परिवार की तरफ से इतनी छूट होनी चाहिए कि वो सामाजिक काम में भी व्यापार के या नौकरी के अलावा ही पूरा हिस्सा लें।
लेकिन जो ये एक सोच है बनी हुई कि अग्रवाल समाज को राजनीति में इस्तेमाल किया गया अभी तक या किया जाता है, पार्टी से उठकर मैं बात कर रहा हूं, इससे आप कितना सहमत हैं?
मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। ये हमारे ऊपर है। जब हम अब जब मान लीजिए हम कोई काम करते हैं और कोई हमसे मदद मांगता है, ठीक है, कोई भी आ सकता है, मदद मांग सकता है, लेकिन जब हमारे परिवार के बच्चे ही उस तरफ नहीं जाना चाहते तो लोग तो आपको इस्तेमाल करेंगे। आप जो जिस जिस पृष्ठभूमि में कोई पैदा होता है वो वही काम करना ज़्यादा पसंद करता है। अगर कोई बच्चा राजनीतिक परिवार में पैदा हुआ है, वो अग्रवाल समाज का है, लेकिन उसे राजनीति पसंद है तो वो उस तरफ जाता है। व्यापारी का बेटा व्यापार में चला जाता है, डॉक्टर का डॉक्टरी की तरफ चला जाता है, वकील का वकील की तरफ चला जाता है। तो ये तो बदलना पड़ेगा अपना सोच। आपको ये सोचना पड़ेगा कि हमें ध्येय बनाकर हमें समाज सेवा करनी है और राजनीति में जाना है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम AGRADOOT में पधारने के लिए।
Thank you, बहुत धन्यवाद, thank you.
ये थे Shree Jai Prakash Agarwal, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं। उन्होंने कहा कि अग्रवाल समाज के बच्चों को या किसी भी व्यक्ति को अपना स्थान खुद बनाना पड़ता है, उसके लिए उसे कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, कुछ समाज सेवा में आगे बढ़कर काम करना पड़ेगा और तभी कोई मुकाम हासिल किया जा सकता है। साथ में उन्होंने ये भी संदेश दिया कि गरीबों की सेवा करनी चाहिए, जात पात से दूर होकर काम करना चाहिए और जो कांग्रेस की नीतियां हैं उसको वो बेहतर मानते हैं, उन पर चलकर ही एक अच्छा मुकाम हासिल किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आपके जानकारी में, आपके सर्कल में ऐसे व्यक्ति हों जो समाज सेवा में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं, अच्छे मानदंडों का पालन कर रहे हैं या ऐसी संस्थाएं हैं जिन्होंने अच्छे काम किए हैं समाज में और जोर शोर से जुटी हुई हैं, लोग उनसे प्रेरणा ले सकते हैं, तो ऐसे लोगों की और संस्थाओं की जानकारी आप हमें जो स्क्रीन पर नीचे नंबर चल रहे हैं उनके जरिए व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं, जिससे हम अपने आने वाले कार्यक्रमों में इनको शामिल करेंगे। और साथ ही हमारी कोशिश ये भी रहेगी कि ऐसे व्यक्तियों को कार्यक्रम AGRADOOT में हम शामिल कर सकें और उनसे बातचीत करके आपको रूबरू करवा सकें। कार्यक्रम अग्रे, AGRADOOT में हम अगले सप्ताह आपको फिर किसी नई शख्सियत से मुलाकात करवाएंगे। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।